26 दिसंबर के ईश्वर वरदान में आप सबका स्वागत है। आज हमारी रिकॉर्डिंग जो हमने करनी है वो है एक ऐसे वरदान में जिसमें हमें परमात्मा सिखाते हैं कि हमें कैसे अपने संस्कार परिवर्तन करने हैं। क्रिसमस का दिन चला गया, लेकिन क्या हमारी आदतें चेंज हुई? दिन तो चले जा रहे हैं, बीतते चले जा रहे हैं, नया साल भी आ जाएगा, लेकिन क्या हमारे अंदर नई आदतें बनी? कल के सेशन में जो कि जूम पर हुआ था, जो कि लाइव यूट्यूब इसी चैनल पे हुआ है, उसमें आप सुन सकते हैं कि fear या जो डर है उसका जो संस्कार आदत बनी हुई है उसको कैसे हटाया जाए। लिंक आपको ऊपर दिया जाएगा। और आप आज ये सीखेंगे परमात्मा पिता से इस वरदान में कि किस तरीके से हम योग की शक्ति, योगा कहें, योग कहें, योग मतलब जोड़ हमारा परमात्मा के साथ में, उनकी शक्ति से हम कैसे अपने आप को परिवर्तन कर सकते हैं, हमारी पुरानी जो बुरी आदतें हैं उनको हम कैसे ख़त्म करके नई आदतें इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल, सही बात है। आप एक आत्मा एक सॉफ्टवेयर है, मैं भी एक आत्मा एक सॉफ्टवेयर हूँ। आपको मुझे मेरा हार्डवेयर दिखाई दे रहा है अपने फिजिकल आंखों से, मुझे मेरी इन फिजिकल आंखों से सामने मेरा चेहरा दिख रहा है इस कैमरा पर, लेकिन मैं एक आत्मा हूँ जो कि इस शरीर को एक मीडियम यूज करके ये कार्य या कर्तव्य या कर्म कर रही हूँ या कर रहा हूँ। तो परमात्मा हमें सिखाना चाहते हैं यहाँ पर कि कैसे हम संस्कार परिवर्तन कर सकते हैं और जब हम उनके साथ में योग लगाएं या उनके साथ में अपना संबंध जोड़ें, उनसे पवित्रता की शक्ति लें। तो देखिए परमात्मा कहते हैं क्या वरदान में, समय पर योग की शक्तियों का प्रयोग करने वाले स्व के संस्कार को संसार परिवर्तक भव। स्व के संस्कार सो संसार परिवर्तक भव। पहले खुद के संस्कार आदतें चेंज करो। कहते हैं ना कि अगर आप चाहते हो कि विश्व में कोई बदलाव आए तो पहले अपने अंदर बदलाव लाओ, लेकिन वो बदलाव लाना क्या है वो इंसान को आजकल पता ही नहीं है। इरिटेशन होगी, फ्रस्ट्रेशन होगी, एंगर हो गया, मूडीनेस हो गई, ये सारी चीज़ों को ख़त्म करेंगे तभी तो दुनिया में मूडीनेस ख़त्म होगी, तभी तो इरिटेशन, क्रोधी लोग, अहंकारी लोग कम होंगे दुनिया में, जब हमारे अंदर ख़त्म होगा वो सब कुछ, क्योंकि हम ही वाइब्रेट कर रहे हैं वो। क्या पता आप में से बहुत सारी ऐसी आत्माएं जो कि बहुत ही हाई पावर स्टेशन है, ऐसी हाई पावर आत्मा है जिनके थोड़े से इरिटेशन या क्रोध के कारण हजारों लोगों के अंत तक, लाखों लोगों तक वो इरिटेशन फ्रस्ट्रेशन की वाइब्रेशंस पहुंचती हों। तो आप सोच सकते हैं अगर आप वो पूर्वज एंसेस्ट्रल सोल हैं तो आपके ऊपर कितनी जिम्मेदारी है कि अपने क्रोध को, अपने अहंकार को, वैसे अपना तो नहीं है ये, पराया ही है, इसको खत्म किया जाए। तो परमात्मा कहते हैं जैसे योग करने और कराने से योग्य हो, जैसे योग करने और कराने में योग्य हो, जैसे किसी को आपने meditation सिखाया, कमेंट्री करके कराया, या खुद भी आप meditation कर रहे हो अच्छे से, योग्य हो करने में भी और योग का प्रयोग करने में भी योग्य बनो। योग जो है, परमात्मा से कनेक्शन जो है, उनसे जो शक्ति और प्योरिटी और जो उनसे ताकत मिलती है उसको हम प्रयोग करना है। क्या करने में देखते हैं आगे।
सबसे पहले अपने संस्कारों पर योग की शक्ति का प्रयोग करो कि परमात्मा से जो प्रेम लेकर के, शक्ति लेकर के, शांति लेकर के, मुझे किसी और से जब इच्छा नहीं होगी प्रेम, शक्ति और शांति की और खुशी की, मेरी बात माने, मेरे अनुसार चले, जब वो इच्छाएँ नहीं होंगी मेरी, सारी इच्छाएँ परमात्मा से पूरी हो जाएँगी तो इरिटेशन और क्रोध नहीं आएगा। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि शक्ति का प्रयोग करो, क्योंकि आपके श्रेष्ठ संस्कार ही श्रेष्ठ संसार के रचना की नींव हैं। हमारे संस्कार हैं। ये परमात्मा हर किसी को नहीं कह रहे हैं, ये परमात्मा उन्हीं आत्मा को कह रहे हैं जो कि बहुत पूर्वज आत्मा है, जिनके ऊपर सारे संसार की वाइब्रेशंस डिपेंडेंट हैं, क्योंकि कुछ आत्माएँ ड्यूरासेल बैटरी हैं, कुछ आत्माएँ नहीं हैं, छोटा पेंसिल से बैटरी हैं। कुछ आत्माएँ विंडोज टेन हैं, कुछ आत्माएँ आपका डॉस हैं, कुछ आत्माएँ आपकी विंडोज सेवन है। तो इसलिए कुछ हैं जो कि हायर सिस्टम से, जो कि हायर रिस्पॉन्सिबिलिटीज ले सकते हैं, है कि नहीं? इस दुनिया में भी कोई राजा है, कोई नहीं है, तो कोई ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकता है, उसके ऊपर ज़्यादा आत्माओं के ऊपर असर पड़ने का असर हो सकता है। तो इसलिए परमात्मा कुछ आत्मा को ये कह रहे हैं कि अपने संस्कार चेंज करो, मेरे से meditation लगा करके आई, मेरे जोड़ से, और फिर संसार को परिवर्तन होते देखो। फिर परमात्मा कहते हैं तो चेक करो कि कोई भी संस्कार समय पर धोखा तो नहीं देते हैं कि अभी के समय किसी ने कुछ कह दिया और आपको इरिटेशन चढ़ गया, अरे ये तो धोखा हो गया, मेरे को तो शांत रहना चाहिए था लेकिन अहंकार आ गया, इरिटेशन हो गया। कैसी भी बात हो, व्यक्ति या वायुमंडल हो, लेकिन श्रेष्ठ संस्कारों को परिवर्तन कर साधारण व व्यर्थ ना बना दें। श्रेष्ठ संस्कार क्या हुए? अचल, अडोल, अडिग रहना, कोई असर नहीं होना। लेकिन उसकी जगह हमने क्या कर दिया? उसकी जगह पर हमने अगर डोलेमान हो गए, ईर्ष्या में आ गए, घृणा में आ गए, अगर हम हिल गए तो पुराने संस्कार हो गए। फिर परमात्मा कहते हैं कैसी भी बात हो, व्यक्ति या वायुमंडल हो, लेकिन श्रेष्ठ संस्कारों को परिवर्तन कर साधारण व व्यर्थ न बना दें। जो स्व के संस्कारों को परिवर्तन कर लेते हैं वही संसार को परिवर्तन करने के निमित्त बन जाते हैं। खुद के परिवर्तन से आप पूरी दुनिया को परिवर्तन कर सकते हो। कभी सुना था आपने? ये शक्ति आपके अंदर है, मेरे अंदर भी है, लेकिन ये हमारे ऊपर डिपेंडेंट है कि हमें इसको मानते कि नहीं मानते हैं। नहीं तो दुनिया जैसी की जैसी है वैसी रहे, लेकिन दुनिया का असर हमारे ऊपर पड़ेगा ही पड़ेगा। अगर दुनिया और गिरती जाएगी और प्योर कम होती जाएगी, आपके ऊपर भी असर पड़ेगा। तो कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी सोच लीजिएगा इसके बारे में। तो ये करना कैसे है, लगता बहुत बड़ा है, लेकिन पहला कदम लें, परमात्मा पिता से अपना योग लगाएँ, सीखें जाकर brahmakumaris सेंटर पर ये किया कैसे जाता है, वो भी निःशुल्क, फ्री में। इसके साथ omshanti.